मेरे प्यारे देश स्वासियों, आपको ध्यान होगा मन की बात के एक एपिसोड में मैंने कहा था कि भारत के पास टॉइज एक्सपोर्ट्स में पावर हाउस बनने की पूरी ख्षमता है। मैंने स्पोर्ट्स और गेम्स में भारत की समरुद्य विरासत की खास तोर पर चर्चा की थी। भारत के स्थानिय खिलोने, परंपरा और प्रकृती दोनों के अनुरूप होते हैं, इको फ्रेंडली होते हैं। मैं आज आपके साथ भारतिय खिलोनों की सफलता को शेर करना चाहता हूँ। हमारे यंग्स्टर्स, स्टार्टप्स और एंटरप्रस के बूते हमारी टॉय इंडिस्ट्री ने जो कर दिखाया है, जो सफलता है हासिल की है, उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी। आज जब भारतिय खिलोनों की बात होती है, तो हर तरफ वोकल्फ और लोकल की ही गुंच सुनाई दे रही हैं। आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलोनों की संक्या लगातार कम हो रही है। पहले जहां तीन हजार करोड रुपे से जादा के खिलोने भार चे आते थे, वही अब इनका आयात सत्तर प्रतिशत तक घट गया है। और खुशी की बाद ये है कि इसी दोरान भारत ने 2600 करोड रुपे से अधिक के खिलोनों को विदेशों में निरियात किया है। जबकि पहले 300-400 करोड रुपे के खिलोने ही भार चे बार जाते थे। और आप तो जानते ही हैं कि ये सब कोरोना काल में हुआ है। भारत के टॉय सक्टर ने खुद को ट्रांस्फॉर्म करके दिखा दिया है। इंडियन मैनिफेक्टरर्स अब इंडियन माइथालोजी, हिस्ट्री और कल्चर पर आधारित खिलोने बना रहे हैं। देश में जगर, जगर खिलोने के जो क्लस्टर्स हैं, खिलोने बनाने वाले जो छोटे छोटे उद्यमि है, उन्हें इसका भौ। भौत लाव हो रहा है। इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलोने अब दुनिया भर में जा रहे हैं। भारत के खिलोना निर्वाता विश्व के प्रमुख ग्लोबल टॉय ब्रांज के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं, मुझे ये भी बड़ा अच्छा लगा कि हमारा स्टार्ट अप सेक्टर भी खिलोनों की दुनिया पर पुरा ध्यान दे रहा है, वे इक्षेतर में कई मजेदार चीजे भी कर रहे हैं, बैंगलूरू में शूमी टॉय नाम का स्टार्ट अप इको फ्रेंडली खिलोनों पर फोकस कर रहा है, गुजरात में आर्किजू कमपनी, ए आर बेज फ्लेश कार्ड्स और ए आर बेज टोरी बुक्स बना रही है, पूने की कमपनी, फन्वेंशन ल खिलोने और एक्टिविटी पजल्स के जरिये साइंस, टेक्नलोजी और मैस में बच्चों की दिल्चस्पी बढ़ाने में जूटी हैं, मैं खिलोनों की दुनिया में शांदार काम कर रहे, ऐसे सभी मेनिफेक्टर्स को, स्टार्ट अप्स को बहुत बहुत बढ़ाई देता आईए हम सब मिलकर भारतिये खिलोनों को दुनिया भर में और अधिक लोकप्रिये बनाएं, इसके साथ ही मैं अभिभावकों से भी आग्रह करना चाहूंगा, कि वे अधिक से अधिक भारतिये खिलोने, पजल्स और गेम्स खरीदें